हलो दोस्तों स्वागत है आपका अबन स्वे में इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ काल भेरफ का वो मंदिर जिने उज्जैन का रक्षक भी का जाता है और इस मंदिर में बहुत ही जादा रोचक रहसे भी छिपे वे हैं तो देखते रहे हैं पूरा वीडियो तो अभी हम आ चुके हैं काल भेरफ मंदिर पर जिने उज्जैन का रक्षक भी कहा जाता है और अगर आपने इस मंदिर के दर्शन नहीं किये तो फिर उज्जैन में क्या देखा पास नहीं यहाँ पर आपको सब प्रशाद मिल जाएगा यह मंदिर उज्जैन रिल्वे स्टेशन से लगबग 7-8 किलोमेटर की दूरी पर ही स्थित है और आपको वहाँ से डारेक्ट यहाँ आने के लिए बहुत सारे साधन मिल जाएंगे आसानी से यहाँ पर मंदिर परिसर के बहार ही आपको तरह तरह की दुकाने मिल जाएंगी प्रसाद के लिए आप अपने अनुस्वार यहाँ पर प्रसाद खरीज सकते हैं और भगवान को अर्पित कर सकते हैं यहाँ पर तमाम भीड आसपास से खूप सारी भीड़ी खटा हो जाती है और आज मैं यहाँ पर सुमवार के दिन आया हूँ तो यहाँ पर थोड़े बाकी दिनों से जादा ही बीड है और लंबी लाइन भी है अंदर ब्लेंडर स्प्राइड यहाँ पर भार अलग अलग तरह की बोटल मिलती है अलकॉल की जौब अंदर भगवान श्री बहरवनाजी को अर्पित कर सकते हैं कि तौम्या से कुछ चड़ावा खरीद लेते हैं और फिर अंदर सकते हैं मंदिर के दर्शन की ओर बहुत पहले यहाँ पर सिफ तंत्रिक आया करते थे पूजा करने इस मंदिर से जुड़ा यह भी एक बहुत रोचक इतियास है जहाँ पर वो यहाँ पर आकर अलग-अलग तंत्रविद्या किया करते थे लेकिन बाद में इस मंदिर को आम लोगों के लिए खोल दिया गया जब से इस मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड आने लगी और कुछ साल पहले ही यहाँ पर जो बकरी की बली दी जाती थी वो देना बंद कर दी गई बहुत पहले समय से यहाँ पर शराब का भूग चड़ता आ रहा है पुजारी यहाँ पर शराब को एक बरतन में उडेल लेते हैं उसके बाद वो बगवान को अर्पित करते हैं और आप जानके हरान रह जाएंगी कि जब वो बगवान को दी जाती है तो वो स्वेम बरतन जो शराब से भरावा होता है वो खाली हो जाता है और ऐसा माना जाता है कि वो शराब बगवान ने ग्रण कर ली है ऐसा चमतकार देखकर बहुत साल पहले एक अंग्रेज अफसर ने यहाँ पर खुदाई कराई थी कि आखिर वो बरतन की शराब जाती कहाँ पर है बहुत खुदाई करवाई लेकिन उसको यह पता ही नहीं पड़ पाया कि यह शराब गई कहाँ तो इस चमतकार को देखकर वो हैरान हो गया और यहाँ पर भगवान का भक्त बन गया अब आप करीब से देखिए देखिए पुजारी ने एक बरतन में सारी जो शराब थी वो खाली कली है अब ये भोक के रूप में भगवान को चड़ाई जा रही है अब जैसे ही वो भगवान के पास लेके जाता है वो बरतन खाली होता जाता है और शराब जमतकारी रूप से अरपित हो जाती है अब ही हमने दर्शन किये में काल भैरव मंदिर के पास में ये शिव मंदिर है स्तापित ये है भार से पूरा मंदिर परिसर श्री काल भैरव मंदिर का ये स्ट्रक्चर बाद में इतना बनाए पहले एक छोटा सा मंदिर था उसके बाद आसपास और भी स्ट्रक्चर बना दिया गया लेकिन उज्जेन का रक्षक कहते हैं जिन्हें आप उज्जेन आए तो जरूर जरूर यहां दर्शन करें जरूर बनाँ इतने दो जरूर जरूर निचाए था जरूर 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 जरूरो जरूर जरूर्ण दोर्डवाचर दखता है 2017 कि यहां पर रात में पूरे दिये जलाए जाता है इस सब पर पूरा जगमत कर दिया जाता है यहां पर लोग फूल इसलिए फैकर रहे हैं ऐसा मानते हैं अगर फूल उपर रुख जाए तो आपकी बनुकामना पूरी हो सकती है कि अब इसे के पास में पुराचीन मंदिर रखा है श्री दत्तत्रे मंदिर आए दर्शन करें कि अगम हुआ को देओत को में हुआ सरी होसाल्ग सुम काम कृलो खरी हुआ जई जयोलो 感ृलो तो गंब गर जखा लोगहाईím है ए के रके मैं दारी जोWhere औॉरी हूरी दिए ओर, आरी हरेlock अब मंदिर पजिसर से होते वे हम भार के तरफ चलेंगे और चलेंगे अगले दर्शन की ओर तो आप भी यहाँ पर आईएगा और काल बरफ भगवान के दर्शन कीजिएगा और सचे दिल से प्रातना कीजिएगा तो अब हमारे साथ यहाँ पर है एक माता जी अब इनसे बात करते यह बहुत टाइम से आते रहे हैं उस टाइम पर कैसा लगता था यह मंदिर इस टाइम पर तो यह मंदिर बिल्कु कच्छा आप कहां से आई हैं हम तो इस समय मनसौर से आ रहे हैं लेकिन उजयन बहुत साल रहे हैं तो यहां का हमने साथ साइकिल से घूमा है पूरा अब कुछ चैंज नजर आता इस मंदिर में आपको इसमें तो बहुत बढ़ा चेंज होगया है पहले तो यहां पर कुछ भी नहीं था अशा आप इतना बड़ा परिसर बर बन जाए पक्छा गाया है सारा मंदिर कर्न हो गया है मैसर कि यहीं मैशा देना चाहेंगी हमारे और के मस्क का प्रयोग करें और मास्क लगाकर ही मंदर परिश्रम प्रभीश्घ करें तो यह मıllने आपको बताया पूरा मंदिर का एक रोचक, इतिहास और साथी में आपको दर्शन भी कराए बहुत अच्छे देखते रहे हैं आगे भी अच्छे अच्छे विलोग्स आने वाले देखते रहे हैं और सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा मेरे चैनल को